आपसी खींचतान चाहे जितना भी हो जाए, सरकार में बैठे लोग और ख़ास करके कहा जाए तो सत्ता के लिए संघर्ष जारी रहता है और ऐसी स्थिति में सत्ता के लिए सभी एकजुट हो जाते हैं। आपको बता दें कि लगातार जिस तरह से Bihar में चाहे कोरोना काल हो या फिर कोई बड़ी आपत्ति विपत्ति आ जाए, लेकिन चुनाव नहीं रुकते हैं। विधानमंडल का सत्र चल रहा है और इस सत्र के पहले चुनाव को लेकर के और अन्य चीज़ों को लेकर के कई तरह की गहमा-गहमी थी और कहा जा रहा था कि आखिर नगर निकाय के चुनाव कैसे हो पाएंगे, समय पर नहीं कराने की बातें कही जा रही थी। और इसके लिए जैसे आपने देखा होगा कि मुखिया का त्रिसदस्यीय पंचायत का चुनाव जो है उसको लेकर के भी अनिश्चय अनिश्चितता के काल थे, कोरोना काल के चलते आपने देखा कि किस तरह से ये पूरा मामला जो है वो फंस गया था और जो पूर्व मुखिया थे उन लोगों के कार्यकाल को बढ़ाया गया था। इन सारी बातों को लेकर के अब नगर निकाय को ले के चुनाव को लेकर के भी इसी तरह की अस्थिरता की बात कही जा रही थी, लेकिन अचानक से इसमें एक नया अपडेट आया है और कहीं ना कहीं नगर निकाय चुनाव का इंतजार करने वाले लोगों के लिए एक बड़ी खुशखबरी सामने आ रही है कि आयोग इसकी तैयारियों में का जुट गया है। फिलहाल राज्य निर्वाचन आयोग की तैयारियों का पहला चरण पूरा हो गया है और आगे बहुत जल्दी चुनाव कराए जाएंगे, इस बात की कहीं ना कहीं इशारा कर रहा है चुनाव आयोग। आपको बता दें कि कार्यक्रम भी निर्धारित किए गए हैं। इसके साथ ही आपको बता दें कि पहले चरण में 144 नगर निकायों में मतदाता सूची के प्रारूप का प्रकाशन करने वाली है और इसमें आपत्तियों का निपटारा भी होगा। दूसरे चरण में इक्यासी नगर निकायों की मतदाता सूची के प्रारूप प्रकाशन हेतु, तीसरे चरण में छह नगर निकायों के वार्ड परिसीमन पर भी आपत्तियों को लेकर के और उसे निपटाने को लेकर के आयोग जो है वो लगातार काम कर रहा है। आपको बता दें कि प्रारूप का प्रकाशन 28 मई 2022 को किया गया है और 28 मई से 10 जून के बीच दावे की बात भी की गई है और इसके लिए आवेदन मांगे गए हैं। आपको बता दें कि इसमें कुल लगभग साठ हज़ार के आसपास दावा आपत्ति संबंधित नगर निकायों के पदाधिकारी को प्राप्त हुई है, जिसमें से लगभग चौवालीस पैंतालीस हज़ार के आसपास की सूची को का, का निपटारा कर लिया गया है और उसमें नाम दर्ज कर किए गए हैं। इसके साथ ही लगभग साढ़े पाँच सौ आपत्तियां मतदाता सूची के विशिष्ट में संशोधन भी किए गए हैं। इन पूरे स्थिति को देखते हुए लगभग आयोग की तैयारियां लगातार चल रही हैं। दूसरे चरण के लिए भी निकाय ने इक्यासी निकायों नगर निकायों के मतदाता सूची का प्रारूप प्रकाशन की तारीख 4 जुलाई तय की है। अब इसका मतलब सीधा सा है कि जुलाई में हर हाल में पूरी प्रक्रिया कर ली जाएगी और इसके बाद चुनाव की प्रक्रिया की जाएगी। आपको बता दें कि इसके लिए पूरी तरह से पहले, दूसरे और तीसरे चरण में छह नगर निकायों के वार्ड परिसीमन पर मिलने वाली आपत्तियों को भी निपटाने का कार्यक्रम चल रहा है। इसके साथ ही आपको बता दें कि राज्य निर्वाचन आयोग को जिला गजट में प्रकाशित वार्डों की सूची और मानचित्र प्राप्त करने की अंतिम तारीख 11 जुलाई निर्धारित की गई है। आपको बता दें कि इन सारी चीज़ों को लेकर के विधानमंडल के भीतर भी इस पर चर्चा होनी थी, लेकिन इन सब के साथ आपको बता दें कि इस बार बहुत सारी चीज़ें बदली भी हैं। मेयर का चुनाव भी सीधे आम जनता के द्वारा किया जाएगा, इसको लेकर के भी एक नए संशोधन किए गए हैं। इसके साथ ही कई क्षेत्रों में जो वार्ड है, वार्डों की संख्या बढ़ाने की भी बात की जा रही है, सीमा का परिसीमन करने की चर्चा चल रही है और ये सारी प्रक्रिया लगभग जुलाई में पूरी कर ली जाएंगी, जिस तरह के आयोग ने काम करना शुरू कर दिया है। अब देखने वाली बात ये होगी कि नगर निकाय चुनाव को लेकर के इस बार क्या कुछ सामने आता है, क्योंकि आपने देखा कि पंचायत चुनाव में सब कुछ शांतिपूर्ण हुआ और उसके बाद भले ही जो कुछ भी हो, लेकिन नगर निकाय चुनाव को लेकर के जहां एक तरफ सरकार ने भी अपने तरफ से आयोग को पूरी ग्रीन सिग्नल दे दी है, वहीं आपको बता दें कि नगर निकाय चुनाव के लिए उम्मीदवारों और प्रत्याशियों में भी कहीं ना कहीं उत्सुकता है। अब देख इस सबको देख देखते हुए एक बात तो तय नज़र आ रही है कि चुनाव जल्दी ही कराए जाएंगे। कहा जा रहा था कि इस बार देर से चुनाव होंगे, लेकिन आयोग की तेज़ी को देखते हुए लग रहा है कि चुनाव समय पर हो जाएंगे। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ, खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।